नमस्कार, मीडिया बोल के चौदहवें एपिसोड में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे गौरी लंकेश, जानी मानी पत्रकार, संपादिका, लेखिका, उनकी हत्या को लेकर कैसे कवरेज हुआ, मीडिया में क्या क्या बहस उभर कर आई, मीडिया ने कैसे उस इशू को देखा, मीडिया के एक बड़े हिस्से में कैसे नज़रअंदाज करने की भी कोशिश की गई, तमाम तरह के डाइवर्जेंस भी आए, ट्विस्ट आई। और साथ में हम यह भी देखेंगे कि भारतीय मीडिया ने मीडिया कर्मियों पर हो रहे हमलों को किस रूप में देखा है, अभिव्यक्ति की आज़ादी, प्रेस फ्रीडम को हम कैसे देख रहे हैं, कितनी संजीदगी है। दुनिया के 180 मुल्कों में Bharat media freedom, press freedom के हिसाब से इस वक्त 136वें स्थान पर है। हमारी स्थिति Morocco, Oman, Zimbabwe, Libya, Cameroon, Algeria, पड़ोसी अफगानिस्तान और नेपाल से भी बदतर है। हमारे देश के राष्ट्रवादी थोड़ा खुश हो सकते हैं कि पाकिस्तान से हम थोड़ा ऊपर हैं। ये हालात हमारे देश के हैं। 2014 के बाद अब तक भारत के आठ पत्रकार मारे जा चुके हैं। अगर हम पहले का आंकड़ा लें तो ये संख्या और भी बहुत ज़्यादा है। हम इन्हीं इश्यूज़ पर बात करेंगे। हमारे साथ आज दो खास मेहमान हैं। हमारे साथ हैं नेहा दीक्षित, वरिष्ठ पत्रकार। हमारे साथ हैं अक्षय मुकुल, वरिष्ठ पत्रकार। शुरुआत नेहा हम आपसे करते हैं। जैसा मैंने कहा कि ये जो घटनाक्रम हुए हैं गौरी लंकेश की हत्या को लेकर, संपादक, बड़ी संपादक, बड़ी लेखिका, चर्चित चेहरा, उनकी हत्या से एक आक्रोश उपजा है। लेकिन अगर हम देखें तो इस तरह का सिलसिला लंबे समय से चल रहा है। हम कितना मीडिया के लोग या मुख्यधारा मीडिया इसको कितनी संजीदगी और कितनी सीरियसनेस के साथ ले रहा है, आपको क्या लगता है?
अ, अगर कुछ आंकड़े देखे जाएँ, जैसे अभी जब गौरी लंकेश की मर्डर की बात आई तो बहुत सारे असम के जर्नलिस्ट ने कहा कि पिछले 25 साल में 32 असम के जर्नलिस्ट का मर्डर हो चुका है। उसी तरह से पिच अगर एनसीआरबी का डेटा अभी जो देखने में आ रहा था कि 2014 और 15 में कम से कम एक सौ चालीस जर्नलिस्ट के करीब उन पे हमला हो चुका है। एक बात ये जानना ज़रूरी है, मैं ये नहीं कह रही कि जो हम, जो मीडिया ने बाहर आके प्रोटेस्ट किया गौरी लंकेश के मर्डर के बारे में, वो बहुत ज़रूरी है, मगर हम जो सेलेक्टिवली ये बातें करते हैं ये भी बहुत मुश्किल है, क्योंकि इतने सारे स्ट्रिंगर्स हैं जिनके अभी यूपी में जो है शाहजहाँपुर में जगेंद्र सिंह थे, उनके उनको जला दिया गया था। उससे पहले वो राजदेव रंजन थे बिहार में, उन पे उन, उन पे हमला हुआ था। मुजफ्फरनगर दंगों के दौरान आई बी एन सेवन के जर्नलिस्ट थे, उनको गोली मार दी गई थी। ऐसे बहुत सारे स्ट्रिंगर्स हैं, या स्ट्रिंगर्स कहें या इंडिपेंडेंट जर्नलिस्ट हैं, जिनके साथ ये होता आ रहा है। मगर जब कभी कोई बड़ा बड़ा जो व्यक्ति जिसको जब जानते हैं सारे लोग, उसके बारे में तो हम बात कर रहे हैं, मगर ये जो छोटे-छोटे जो मॉडल बन गया है मीडिया का, जिसमें उन्हीं स्ट्रिंगर से वो उनका फ़ायदा होता है, मगर जब उन पे अटैक होता है तो वही बड़े मीडिया हाउसेस उनका साथ नहीं देते हैं। कभी-कभी ये भी कहते हैं कि ये जर्नलिस्ट नहीं है। तो ये बहुत ही, और हमारे पास ऐसी कोई स्ट्रॉन्ग प्रेस बॉडी नहीं है। हालांकि 2015 में एडिटर्स गिल्ड ने छत्तीसगढ़ जाकर एक रिपोर्ट, फैक्ट फाइंडिंग रिपोर्ट निकाली थी कि वहाँ के जर्नलिस्ट पर बहुत खतरा है, माओइस्ट से भी है और सरकार से भी है, सर्वेलेंस में हमेशा रहते हैं। मगर रिपोर्ट निकालने के बाद या प्रोटेस्ट या कॉन्डोलेंस मीटिंग करने के बाद हम आगे क्या करते हैं, या हमारे पास ऐसी ठोस बॉडी है जो उसके इसके प्रति एक्टिवली काम करती है, ये सोचना बहुत ज़रूरी है।
अक्षय, तो आप कैसे देखते हैं?
आ, मैं नेहा जो कह रही है मैं उस बात को थोड़ा आगे बढ़ाना चाहता हूँ। ये अभी जैसे प्रेस क्लब में जो हम मिले अभी पिछले हफ्ते, तो ये अब एक धीरे धीरे अब ये एक जिसको कहते हैं न्यू नॉर्मल होता जा रहा है। हर थोड़े महीने पे कोई अटैक होता है, हम मिलते हैं। और मुझे जो सबसे ताजुब की बात वो लगती है कि इसमें पत्रकार मिलते हैं और काफ़ी एक तरह से देखा यूनाइटेडली ही मिले हैं अभी तक, थोड़ा बहुत इधर उधर अगर छोड़ दिया जाए तो। इसमें मालिकों का स्टेक क्यों नहीं? ठीक है, इस मामले में गौरी लंकेश एक अपना अपना अखबार चलाती थी वो, लेकिन ये कल को कोई भी हो सकता है। हमने जब कन्हैया कुमार का जब मामला था पटियाला हाउस कोर्ट में, उसमें बड़े बड़े अखबारों के जो सिटी रिपोर्टर्स हैं उनको अटैक किया गया था और पत्रकार बाहर आए। और इसमें what next, इसको जो अगला मतलब हम फिर अगला अटैक होगा, हम फिर मिलेंगे, फिर वही रेजोल्यूशन पास करेंगे और फिर आ, हम अपने काम पे चले जाएंगे। इससे मतलब we have to think next somewhere. Media owners have to become party to this because their stake जिनको कहते हैं उनका भी उतना ही है जितना हम सब पत्रकारों का है। तो अगर बगैर पत्रकार के मीडिया हाउस कैसे चलेगा? और मुझे लगता है ये कहीं ना कहीं मालिकों को, छोटे अखबारों के मालिक हों, बड़े अखबारों के मालिक हों, उन्हें इंटरवीन करना पड़ेगा। और हम देखते हैं कि एकदम जिसको कहते हैं ना कॉन्स्पिरेसी ऑफ साइलेंस है मालिकों की तरफ से, वो हिंदी अखबार हो, वो क्षेत्रीय अखबार हो, बड़े अखबार हों, कहीं पे भी वो लोग बोलते नहीं। तो मुझे लगता है ये अब उनको इसमें शामिल करना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो ये फिर एक अटैक और होगा, हम फिर मिलेंगे और फिर हम अपने काम में वापस चले जाएंगे।
मतलब नेहा, मैं कुल मिलाकर जो कह रहे हैं अक्षय, बात बहुत महत्वपूर्ण है कि भाई हम इंडिविजुअल इनिशिएटिव ले रहे हैं आ, क्योंकि कोई बहुत बड़ी संरचना हमारे पास नहीं है, खासकर मीडिया हाउसेस की संरचना के संदर्भ में। प्रेस क्लब ले लेगा, कभी कोई और एसोसिएशंस ले लेगी, लेकिन मीडिया हाउसेज में एक संरचनात्मक इनिशिएटिव, जो ऑर्गेनाइजेशनल इनिशिएटिव बड़ा, वो नहीं दिख रहा है। तो क्या आपको क्या लगता है कि जो हमारे देश में मानवाधा मानवाधिकार की एक जनरल आम जो स्थिति है, डेमोक्रेसी की जो एक आम स्थिति अपने देश में है, क्योंकि अगर दुनिया के हम उन मुल्कों को देखें जो प्रेस फ्रीडम में इंडेक्स में 180 मुल्कों के नंबर वन से लेकर नंबर टेन में हैं, वो वो देश हैं जहाँ डेमोक्रेसी भी बहुत खूबसूरत है, बहुत जीवंत है, मानवाधिकार भी बहुत महत्वपूर्ण उन देशों के लिए हैं, चाहे वो नॉर्वे हो, डेनमार्क हो, स्वीडन हो, स्विट्ज़रलैंड हो या तमाम इस तरह के मुल्क हों। तो क्या मानवाधिकार की बदतर और लगातार बदतर होती जा रही स्थिति, लोकतंत्र में गिरावट, क्या इसमें पत्रकार अलग से सुरक्षित रह सकता है या या पत्रकारिता का कोई अलग द्वीप बन सकता हो सकता है, या कहीं ना कहीं हम दोनों एक दूसरे से अफेक्टेड हैं?
आ, अगर आप ये देखें, जैसे आप जो बता रहे थे, रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स ने 2015 में कहा था कि India is one of the third most dangerous country for journalist, क्योंकि उस साल करीब आठ या नौ पत्रकारों की जान गई थी।
most dangerous yes
आ, ये जो जैसे अक्षय बात कह रहे थे, आप ये बात कह रहे थे कि जो जो मालिक हैं इन मीडिया कंपनी के, क्या उनके लिए ये इम्पोर्टेंट है कि जब पत्रकार बाहर जा रहा है या उसके ऊपर थ्रेट है तो वो, और हम सारे लोग जिन्होंने भी, जिनको भी रिपोर्टिंग एक्सपीरियंस है और हम जो लोगों को जानते हैं, हम ये जानते हैं कि अगर एक रिपोर्टर कहीं रिपोर्टिंग करना चाहता जाता है या जाती है तो वो सिर्फ अपने बूते पे जाते हैं, उनके साथ वहाँ क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है, मुझे नहीं लगता कि कोई भी न्यूज़ ऑर्गेनाइजेशन इस देश में आज आजकल ये बात पे ध्यान देता है कि रिपोर्टर सेफ़ है या नहीं है। थ्रेट होते हैं तो होते हैं, हम अपने दम पे कर रहे हैं, हमें स्टोरी करनी है तो करनी है, वो एक जज्बा है कि हमें स्टोरी करनी है। दूसरी बात ये, जो अगर आप पिछले दस साल के केसेस को देखें, एक मैं ये भी कहना चाहूँगी कि ये एक लग्जरी है ये कह पाना कि this reporter is speaking truth to power, क्योंकि हर रिपोर्टर की बस की बात ये सिचुएशंस ऐसे बना दी गई, जैसे आप देखें कि उन्नीस ये नब्बे के दशक में दैनिक जागरण और कुछ ऐसे अखबार, पहले अखबार थे जिन्होंने अपने लोकल ब्यूरो में रिपोर्टर्स को कहना शुरू किया कि आप साइड में एडवर्टाइज एडवर्टाइजमेंट भी लेकर आएंगे और उससे आपको जो कमीशन मिलेगी वो आपकी सैलरी में ऐड होगी। और उसके चलते भी जब उनके ऊपर, जैसे राज, ये मैं राजदेव रंजन के केस में कह रही हूँ, उनके च, उसके चलते, क्योंकि वो ये भी काम करते थे उन्हीं अखबारों के लिए जिस हिंदुस्तान और दैनिक जागरण और सारे अखबार जिनके लिए वो स्टोरीज़ करते थे, अंत में उन्होंने कह दिया कि अरे ये तो जर्नलिस्ट थे ही नहीं। तो हाँ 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 नहीं, मगर ऐसी डिबेट जो क्रिएट होती है लोगों के आसपास।
लेकिन हिंदुस्तान ने ऐसा ऐसा डिनाई किया, उन्होंने कहा कि नहीं वो हमारे वहाँ के ब्यूरो थे। हाँ। लेकिन लेकिन नेहा, हम आपसे एक, चूँकि आप दोनों ने इसकी चर्चा की है कि ग्रास रूट लेवल के जो पत्रकार हमले होते हैं उनकी चर्चा कम होती है।
हम्म
टाइम्स ऑफ इंडिया ने अभी एक दिन पहले एक उसके चार जर्नलिस्टों ने मिलकर एक राइटअप लिखा है और इसमें इन्होंने गौरी लंकेश की हत्या के कॉन्टेक्स्ट में ये सवाल उठाया है कि गौरी लंकेश जैसी बड़ी पत्रकार पर जब हमला हुआ या उनकी जब उनकी उनको जब मार डाला गया तो हम बोल रहे हैं और बोलना चाहिए हमें, लेकिन जब ग्रास रूट लेवल पर ऐसा कुछ होता है तो उतना नहीं बोला जाता। आ, ये सवाल बड़ा नैतिक लगता है ऊपर से। रामचंद्र छत्रपति जो सिरसा में जिन्होंने बाबा गुरमीत के तमाम अत्याचारों, अमानुषिक व्यवहारों पर सवाल उठाते हुए अपने छोटे से अखबार में पहली बार पर्दाफाश किया बलात्कार कांड का, तो उसका भी हवाला टाइम्स ऑफ इंडिया ने दिया है। ये बहुत खूबसूरत और बहुत नैतिक आभा से चमकता हुआ राइटअप नज़र आता है। लेकिन हम ये समझना चाहते हैं कि ये नैतिकता जो अखबार की है, ये स्वयं जब उन अखबारों पर, उन पत्रकारों पर होता है तो वो कितना कवर करता है। मसलन रामचंद्र छत्रपति 2002 में मारे गए, दिल्ली के एक बड़े अस्पताल में वो पड़े रहे और यहीं वो मर गए, उनकी मौत हो गई अस्पताल में। एक रिकॉर्ड तक नहीं हुआ इनका स्टेटमेंट। क्या टाइम्स ऑफ इंडिया या बड़े अखबार दिल्ली के, उन्होंने रामचंद्र छत्रपति को कवर किया, किन स्थितियों में मारे गए, कैसे उनका मजिस्ट्रेट के सामने बयान तक दर्ज नहीं होने दिया गया, या मालिनी सुब्रमण्यम के बारे में, या संतोष यादव के बारे में, या साई रेड्डी के बारे में, जो तमाम कन्फ्लिक्ट जोन्स में जो सफ़र करते हैं जर्नलिस्ट, टाइम्स ऑफ इंडिया या बड़े अखबार कितना कवर करते हैं?
आ, ये एक हमें सबसे पहले ये एक्नॉलेज करने पड़ेगा कि ये बहुत बड़ी मिथ है कि मीडिया बड़ा सारे लोग सॉलिडारिटी में हैं और सब कलेक्टिव एक्शन करते हैं, ऐसा है नहीं बिल्कुल। हर कोई अपना इंडिविजुअलिस्टिक जो सबका एजेंडा चलता है वो उस हिसाब से करते हैं और हम लोग अपने अपने कैपेसिटी में करते हैं, कंडेम करते हैं, ये करते हैं। मगर इस तरह का जो आप बात कर रहे हैं ये न्यूज़ ऑर्गेनाइजेशन से तब आएगा जब एक संगठित रूप से हम ये डिमांड करेंगे कि जो मालिक हैं, जो रिपोर्टर्स हैं, जो एडिटर्स हैं, जो प्रेस बॉडीज़ हैं, वो सारे लोग मिलके अब बहुत बहुत हो गई, हद हो गई, अब इसके लिए कोई प्रॉपर एक्शन लेना चाहिए।
मैं यही सवाल आपसे करना,
मुझे लगता है कि ये एक जो अभी जैसे टाइम्स ऑफ इंडिया ने या बाकी अखबारों ने छत्रपति का, गौरी लंकेश के मरने के बाद ज़्यादा छत्रपति जी पे भी गुरमीत कौर राम रहीम के बाद छपना शुरू।
या गुरमीत या गुरमीत के मामले के पर्दाफाश के बाद,
वो एक वजह ये भी है कि एक पिछले चार सालों में, साढ़े तीन सालों में एक नया नैरेटिव है। जब भी आप कहेंगे कि ये हुआ अभी तो बोले पहले भी हुआ था, तब आप कहाँ थे?
या।
तो ये ये एक नया नैरेटिव है। लंकेश के मर्डर के बाद भी और गुरु राम रहीम के बाद भी कि अरे छत्रपति भी मरे तब तो आप नहीं चिल्लाए, आरा में कोई पत्रकार पे अटैक हुआ तब तो आप नहीं बोले, तो अब है कि उन्नीस सौ सैंतालीस में कुछ हुआ तो आप नहीं बोले।
एग्जैक्टली आप नहीं बोले,
तो ये एक नया नैरेटिव है। इसलिए वो मीडिया ऑर्गेनाइजेशंस भी जिन्होंने छत्रपति की खबर को या तो ब्रीफ में डाल दिया हो, वो अचानक जगे ये दिस इज़ आल्सो टेलिंग, जिसको कहते हैं ना कि सरकार को पावर को ये बताना कि देखिए हम बड़े ऑब्जेक्टिव हैं, हम सिर्फ अभी गौरी लंकेश और जो तमाम बातें उभर कर आई उनके मरने, उन पे अटैक होने के बाद, तो हम ये भी कह रहे हैं कि नहीं छत्रपति पे भी हुई थी, उस टाइम कांग्रेस की सरकार थी और फलां की सरकार थी। तो ये एक जिसको कहते हैं ना मडिंग द वाटर्स है। ठीक है, उस टाइम नहीं हुआ और छत्रपति जी के अटैक को लिखना चाहिए था, लेकिन ये सब सोए हुए थे। और अभी फिर यही होगा कि अगर कोई छोटे और कोई शहर से कोई पत्रकार पे अटैक हो, बड़े अखबार, दिल्ली के अखबार नहीं कुछ करेंगे।
आ, आप जो बात कह रहे हैं बहुत महत्वपूर्ण है, लेकिन मैं आपको याद दिलाऊं, <clears throat> पाँच तारीख को गौरी लंकेश की हत्या होती है। सात सितंबर से ही इस पूरे घटनाक्रम को भारत के जो बड़े टेलीविज़न चैनल हैं, खासकर हिंदी चैनल, जिनको उत्तर भारत की बड़ी आबादी देखती है, और दो तीन अंग्रेजी चैनल भी, दो खासकर दो, इन लोगों ने उसको नए ढंग से इश्यूज़ को डाइवर्ट करना शुरू किया, ट्विस्ट आने शुरू हो गए। इस मामले की कवरेज को लगभग थोड़ा टोन डाउन किया गया। आ, उसी समय एक अजीब संजोग है कि कोर्ट ने कहा था कि तत्काल कार्रवाई की जाए गुरमीत के डेरे पर, लेकिन पंद्रह दिन के बाद सरकार बिल्कुल खामोश थी। अचानक पंद्रह दिन के बाद जब गौरी लंकेश की हत्या हो चुकी थी, तब तहखाने में घुसना शुरू किया पुलिस सुरक्षा बलों ने, पुलिस ने, और मीडिया के लिए सारे तहखाने राम रहीम के खोल दिए गए ताकि चमकदार विजुअल्स बने और टीआरपी पर बढ़िया दिखने वाले विजुअल्स सामने आए। तो ये सारा का सारा टेलीविज़न चैनलों ने उस कवरेज को बिल्कुल डाइवर्ट कर दिया या ट्विस्ट उसमें ला दिया। ये क्या पहलू बताता है?
ये ये भी मतलब मीडिया शुरू से करती रही है, खास के हमने यूपीए के ज़माने में भी देखा कुछ चैनल थे जो ये करते थे, लेकिन अब ये बहुत ही नॉर्मल हो गया ये करना। जैसे उनके पारिवारिक रिश्ते, उनके फैमिली इश्यूज़, उनके पर्सनल इश्यूज़, उनके भाई का एक बयान कि नक्सलियों ने उनको दिया है, फिर जिसको कहते हैं कंफ्यूजन क्रिएट करना कि फिर बहन कह रही कि नहीं ये नहीं था, तो कुछ कुछ लोगों का और कहना वो कांग्रेस के नज़दीक थी, तो मतलब तमाम वो बातें जिसका उनकी हत्या से कोई लेना देना नहीं था।
एक बयान।
भाई जो भाई से उनके रिश्ते थे नहीं थे, वो भी कहना कि उनके अपने पारिवारिक झगड़े की वजह कलेश था उनका, उसकी वजह से उनका मर्डर हुआ, किसी को कुछ पता नहीं है। लेकिन है कि वो एक नया नैरेटिव क्रिएट करो, काउंटर नैरेटिव क्रिएट करो।
और इसमें रामालिंगा रेड्डी जो कर्नाटक सरकार के गृह मंत्री हैं, हाँ। उन्होंने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में जो बात कही उसे बिल्कुल आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट कोट किया रिपब्लिक ने अपने ट्वीट में, और फिर कवर कवरेज में भी दिखाया, और दो और चैनलों ने उसको रिपीट किया। अखबारों में भी कई बार वो बात आ गई कि माओइस्ट या नक्सल मामले इसमें इन्वॉल्व हो सकते हैं उनकी भी हम जांच कराएंगे, जबकि मंत्री ने इस तरह की कोई बात ही नहीं कही थी।
अच्छा, पहले दिन आपने देखा होगा बहुत कम हत्याओं में ऐसा होता है, हत्या होते ही लोग कहने लगे, कहीं से खबर, मैंने कहीं टिकट पे देखा कि state government in favour of CBI inquiry. State government CBI inquiry तुरंत किसी भी, इवन जहां बीजेपी की सरकार है और कोई बड़ा हादसा हो जाए तो वो तुरंत नहीं मानते हैं, एक लिमिट के बाद जब लगता है मामला बहुत तूल पकड़ गया है और बहुत बड़ा है तब वो सीबीआई को करते हैं। इस मामले में किसी ने कुछ नहीं बोला था, लेकिन टीवी चैनल सीबीआई चलाने लगे।
तो क्या आपको लगता है कि मीडिया कहीं ना कहीं इस गौरी लंकेश की पूरी हत्या के कवरेज में आ, कहीं साइड ले रहे थे?
कहीं ना कहीं हाँ, साइड ले रहे थे। और पहले वो एक साथ दो भाषाओं में बात कर रहे थे, एक आउटरेज कि पत्रकार पे अटैक हो गया, पत्रकार पे अटैक, क्योंकि गौरी लंकेश थी तो कन्नड़ा पत्रकार, लेकिन वो एक बहुत बड़े लिगेसी से आती थी, उनके पिताजी बहुत बड़े पत्रकार थे, लेखक थे, हाँ चिंतक थे, वो खुद भी अंग्रेजी अखबारों में, टाइम्स ऑफ इंडिया में काम कर चुकी थी, तो उनका एक थोड़ा अलग स्टैंडिंग था, तो उस पर एक आउटरेज तो उन्होंने किया, लेकिन वो ये बात बहुत चैनल ने डे वन से करनी, ये उनके लिखने से कोई लेना देना नहीं है, तो पारिवारिक कलेश है, तो ये है वो है, तो तमाम तरह की बातें करने लग गए।
ताकि रफा दफा मामला हो जाए? बिल्कुल चिंतक थे। या या हम्म।
तो ये इसमें जान के मुझे लगता है ये थोड़ा बहुत नहीं, अब ये बहुत ज़्यादा होने लग गया है अभी। और ये मतलब अब हर हत्या और हर बड़े कांड के बाद आप देखेंगे इस तरह से डाइवर्सनरी टैक्टिक्स अपनाते हैं ये मीडिया वाले।
नेहा, आप कैसे देखती हैं कि I mean बहुत सारी फर्जी या फेक न्यूज़ ही नहीं बल्कि बहुत सारी ऐसी टिप्पणियां सामने आई, जैसे रवीश कुमार रवीश कुमार की एक ट्वीट को बिल्कुल फर्जी ढंग से पेश किया गया, फेक एक उनके नाम पर ट्विटर पर चलाया गया और उनके हैंडल ऐसा लगा जैसे वो कर रहे हैं, और फिर दिग्विजय सिंह जो कांग्रेस के महासचिव हैं उन्होंने उसको रीट्वीट कर दिया, और रीट्वीट करने के बाद ऐसा लगा जैसे कि सारे जो हिंदी के बड़े चैनल्स हैं उनको गौरी लंकेश की हत्या के असल मुद्दों पर बात करने के बजाय इस पूरे पहलू पर प्राइम टाइम में बहस बहस कराने लगे। सारे के सारे चैनल, अधिकांश मैं नाम लेकर कह सकता हूँ, न्यूज़ इंडिया 18, आज तक, न्यूज़ 24, एबीपी, सभी चैनल, जी न्यूज़, ये इसी बात पर करने लगे कि देखिए कांग्रेस कितनी नालायक पार्टी है, इसका एक नेता ऐसा झूठ बोल रहा है और वो पत्रकार के ट्वीट को उसने रीट्वीट किया है जो कि उनका है ही नहीं है। अब सवाल ये मेरा है आपसे ये कि आल्ट न्यूज़ पर इस बात का पर्दाफाश किया जा चुका था, फिर इसको इतना बड़ा इशू बनाना, क्या आपको लगता है कि कहीं ना कहीं गौरी लंकेश की हत्या की नृशंसता और पूरे उसके पॉलिटिकल कंस्पिरेसी एंगल को डाइवर्ट करने के लिए हुआ?
ये बिल्कुल आप जैसे अक्षय से अक्षय बता रहे थे और आप जो बात कह रहे थे वो ये वही बात है कि अब मीडिया चैनल्स का, कुछ मीडिया चैनल्स का यही उद्देश्य है कि वो साइड ले लेके रिपोर्टिंग करते हैं। जब वो एक नैरेटिव बना रहे हैं कि नक्सलियों का हाथ था या कांग्रेस की पे ऊपर स्टोरी कर रही थी इसलिए उनका उनके संग ये हुआ। जो एक प्रॉपर नैरेटिव बना रहे हैं जो लोग और एक एजेंडा लेके बना रहे हैं, वो जर्नलिज्म का जो मूल एथिक्स है उसको तो फॉलो नहीं नहीं कर रहे हैं, खास खास तौर से कुछ चैनल्स जिनके आपने नाम लिए, वो वो नैरेटिव बनाना चाहते हैं। दूसरा चीज़, एक बात ये भी उन्होंने बोलनी शुरू करी कि वो जर्नलिस्ट नहीं है, एक्टिविस्ट हैं। और ऐसे कि जैसे जर्नलिस्ट का खून हो गया तो चलो बात करेंगे, एक्टिविस्ट का हो गया तो चलो ये लोग डिज़र्व करते हैं। ये इसका एक कारण ये भी बोलूँगी कि ये जो ये बहुत ज़रूरी है जानना, क्योंकि आजकल बहुत हो रहा है कि ये कॉर्पोरेट मीडिया का एक तरीका है कि जो मुद्दे आप कवर नहीं करते हैं और जो मुद्दे बाकी लोग कवर करते हैं उनको आप एक्टिविस्ट बोल के किनारे कर देते हैं। ये आपकी स्ट्रैटेजी है और ये बहुत लोगों के संग हो रहा है। बहुत सारे स्वतंत्र पत्रकार जो कॉर्पोरेट मीडिया छोड़कर रिपोर्टिंग कर रहे हैं क्योंकि वो उन मुद्दों पर रिपोर्टिंग करना चाहते हैं जो कॉर्पोरेट मीडिया नहीं करती है। तो मेन स्ट्रीम मीडिया चैनल्स उनको एक्टिविस्ट बोल के किनारे कर देते हैं ताकि लोग उन्हें सीरियसली ना लें।
मैं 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 पूर्णतः सहमत हाँ।
अक्षय, नेहा जो कह रही हैं, मैं आपको बताऊँ, टेलीग्राफ अखबार जो देश का एक बहुत ही प्रोफेशनल बढ़िया अखबार माना जाता रहा है और जिसकी हेडिंग के हम सब लोग कायल रहे हैं, इंडियन एक्सप्रेस और टेलीग्राफ उनकी हेडिंग।
हाँ। हम्म हम्म
आ, लेकिन मुझे बहुत तकलीफ हुई कि टेलीग्राफ की पहले दिन की जो हेडिंग है हत्या के बाद नेक्स्ट डे, उसमें था भाजपा विरोधी पत्रकार की हत्या। आई मीन मैं तो चकित रह गया कि पत्रकार को कांग्रेस विरोधी, भाजपा विरोधी या या सीपीएम समर्थक, आई मीन इस कैटेगरी में बांट करके देखना, आई मीन टेलीग्राफ जैसा अखबार करता है, मुझे बहुत अच्छा हुआ।
हाँ पत्रकार पत्र ये तो है लेकिन जो फेक न्यूज़ के बारे में मैं जो भी जैसे आपने बताया कि वो रवीश का ट्वीट था नहीं और उस पर भी बहस करवाया उन्होंने।
जी।
अभी आपको याद होगा जब परेश रावल ने वो अरुंधति रॉय पे एक पाकिस्तानी मीडिया किसी वेबसाइट जो कि फेक था उस पर C N N I B N ने पूरा प्राइम टाइम डिस्कशन करवाया कि उनको बांधना सब सब चैनल सब चैनल कि जो मुद्दा था ही नहीं कि अरुंधति रॉय को जिप में बांधा जाए या नहीं बांधा जाए।
एग्जैक्टली लगभग सारे चैनल, सभी चैनल ने कराया। हम्म।
और ये कोई इंटरव्यू नहीं दिया उन्होंने, कुछ नहीं, और उस पर तमाम दो दिन तक उसी पे गर्मा गर्मी रही अखबारों में और टीवी चैनल्स में। तो ये एक पूरा
तो क्या ये आपको नहीं लगता कि ये कहीं ना कहीं ये तमाम इश्यूज जो इस तरह के उठाए गए, गौरी लंकेश के हत्यारों, हत्या की कंस्पिरेसी, जो कर्नाटक में एक अजीब किस्म की पॉलिटिकल कल्चर पिछले सात आठ दस सालों से चल रही है कि लड़कियाँ अगर जीन्स पहनकर कहीं कैफ़े में बैठी हैं उनको मारो, श्री राम सेना के नाम पर, किसी और सेना के नाम पर।
हम्म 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 हाँ,
आई मीन ये जो एक आतंक राज जैसा बनता जा रहा है कुछ एक हलकों में कर्नाटक के, क्या इस पूरे पहलू से ध्यान हटाने का एक जरिया?
हाँ एकदम। और वहाँ पे ये भी हम नहीं कोई बहस नहीं हुई, कोई बहस नहीं।
इस पर बहस ही नहीं हुई?
आप जब भी श्री राम
क्या बहस इस पर हुई कि गौरी लंकेश पर मानहानि के कितने मामले चल रहे थे और ज़्यादातर फर्जी थे? एक मामले में केवल उनको कन्विक्ट किया गया था जिसको उन्होंने चुनौती दी, लेकिन रिपोर्ट आ रही है कि उन पर दर्जनों दर्जन से ऊपर मामले थे।
ज़्यादातर जो हाँ कोई उन पे जो लार्जर उनके जो बॉडी ऑफ वर्क जिनको उन्होंने क्या लिखा है अब तक, क्या थी गौरी लंकेश, हमें कुछ नहीं पता है।
Exactly
अगर आप मेन आप किसी आम आदमी से पूछें जो पत्रकारिता से बाहर हैं, उनको भाई उनको नहीं मालूम, उनको लगेगा कि कोई एक्टिविस्ट थी, कोई एक्टिविस्ट थी, पता नहीं फैमिली के झगड़े थे क्या नहीं थे, और इतने वर्जन आ जाते हैं अचानक कि एक आम रीडर कंफ्यूज हो जाएगा, बोलेगा यार पता नहीं कौन से, मैं, मैं जो अखबार पढ़ता हूँ, और हर लोग दस अखबार नहीं पढ़ते, हम पत्रकार हैं, हम एक से ज़्यादा अखबार पढ़ते हैं, पर आम जनता एक अखबार पढ़ती है, वो जो पढ़ती है उसे ब्रह्म वाक्य लगता है उसे।
उसको नहीं मालूम। वो तो अच्छा हुआ संपादकीय अनुवाद होकर के आ गया हिंदी में उनका। हम्म। लेकिन आप लोग जो फेक न्यूज़ की बात कर रहे हैं मैं आ, मैं ऐसे लोगों का नाम तो नहीं लेना चाहता था आ, लेकिन लेना पड़ रहा है मुझे मजबूरी में। आ, इस बीच में कुछ नाम पुच्छल तारे की तरह उभर कर आए हैं।
जी।
पुच्छल तारा इसलिए कह रहा हूँ कि मैथोलॉजी में उसे अशुभ माना जाता है। निखिल दधीची आशीष मिश्रा मोनिका भारद्वाज तेजिंदर बग्गा कोई महावीर साधना तिवारी जागृति शुक्ला राहुल कौशिक निकुंज साहू ये सब नाम हैं।
हम्म।
अब ये लोग ऐसे नाम हैं इनमें कईयों को भारत के सबसे बड़े नेता भारत की सत्ता के शीर्ष पर बैठे हुए आदरणीय प्रधानमंत्री जी फॉलो करते हैं।
हम्म।
और ये लोग दावा करते हैं अपने परिचय में जोड़ते हैं कि हमें प्रधानमंत्री फॉलो करते हैं। लेकिन भारतीय जनता पार्टी कहती है कि कोई किसी को फॉलो करता है इससे चरित्र का प्रमाण पत्र नहीं मिल जाता। लेकिन मिल इसलिए जाता है क्योंकि इसमें से दो लोग तेजिंदर बग्गा और एक और सज्जन हैं मैं इस वक्त उनका नाम भूल रहा हूँ वो दोनों को क्रमशः दिल्ली और मुंबई में बीजेपी का प्रवक्ता बना दिया गया इन दोनों को।
हाँ। और और मत भूलिए स्टार्ट का प्रशांत भूषण को उनके चेंबर में अटैक करने वाले थे ये तेजिंदर बग्गा।
एग्जैक्टली अटैक करने वाले तेजिंदर बग्गा हैं। आज वो दिल्ली भाजपा के प्रवक्ता भी हैं। तो आप कैसे देखती हैं नेहा इस पहलू को? क्योंकि आप भी कई बार शिकार हुई हैं इस तरह के इस तरह के फेक न्यूज़ और इस तरह के जो ट्विटर्स हैं।
आ, जैसे कि इसमें से कई लोग, कई नाम आपने जो लिए हैं, उन्होंने मुझे और बहुत सारे लोगों को, जैसे मेरे पर, मेरी जो है कोई पर्सनल तस्वीर निकाल कर ट्विटर पे डाल दी, मेरे घर का एड्रेस निकाल के ट्विटर पे डाल दिया कि चलो यहाँ जाके अटैक करते हैं, और वो सारे लोग भी जो है नरेंद्र मोदी जी उनको फॉलो करते हैं। तो ये जो एक कल्चर जो बन रहा है ना, ये तो जो लार्जर हमारे तरफ जो चल रहा है, एक culture to encourage violence abuse कि तुम गाली दे दो, मार दो, उससे कुछ फ़र्क नहीं पड़ता है, हमारी शागिर्दी में हो तुम कर सकते हो ये। तो ये जो जिस इस तरीके का जो दिलासा मिला हुआ है इन लोगों को और ऐसा भरोसा मिला हुआ है कि चाहे जो कर लें, इस चीज़ को सीरियसली। और आप ये छोड़िए, हम लोग रिपोर्टर्स को छोड़िए, मेनका गांधी, स्मृति ईरानी, इन लोगों को खुद ये लोग ट्रोल कर चुके हैं, तो उन, उनके लिए कुछ एक्शन नहीं होता है।
लेकिन अब तो फ़ोटो खिंचा रहे हैं उनके साथ ये सारे मंत्री।
हाँ, फोटो खिंचा रहे हैं और उसके बावजूद इस सरकार ने कोई ऐसा सीरियसली नहीं लिया है, कहने को बना दिया साइबर वो, कितनी बार हम लोग कंप्लेंट्स लिख चुके हैं, हाँ, कम से कम छः सात बार तो मैंने लिखी होगी, उसका कोई एक्शन नहीं है।
हम्म, हम्म।
तो इस सरकार एक्चुअली क्या, हाँ, ये आंसर शायद उनको देना चाहिए, शायद मैं ये ना बोलूँ, आप सीरियसली सरकार बताएँ कि ये ये मुद्दा उनके लिए है या नहीं है, या सब मज़े में ऐसे ही चल रहा है, इसको इनकरेज करना
और, और जो बीजेपी का भी जो वक्तव्य आया IT cell का, वो वो तो सबसे बड़ा इंकरेजमेंट है ऐसे लोगों के लिए।
या या।
वो कह रहे हैं कि यार हम तो केजरीवाल और राहुल गांधी को भी मोदी जी फॉलो करते हैं। तो फॉलो करना केजरीवाल जी और राहुल जी और कोई भी अपोजिशन का नेता जिनको प्रधानमंत्री फॉलो करते हैं और इस तरह के लोग और इस तरह की भाषा, उसमें एक पत्रकार भी, एक महिला है जो पत्रकार रही हैं और उस तरह की विभत्स भाषा का प्रयोग उसके लिए कोई माने पत्रकार हो या ना पत्रकार हो, इस तरह का भाषा का कोई कैसे इस्तेमाल कर सकता है।
और इस तरह के जो
और पार्टी से पूरा जस्टिफिकेशन, एक दिन के लिए रविशंकर प्रसाद ने बोला कि जो भी इस तरह की विभत्स भाषा का प्रयोग कर रहे हैं बहुत गलत है, उन पे भी उन्होंने, उनको भी ट्रोल करना शुरू कर दिया। तो ये एक जो नेहा कह रही हैं कि वो पूरा पूरा अप्रूवल है ये। और वो होता है ना कि एकदम दूसरी तरफ देख रहे हैं, खुले में गालियाँ चल रही है, कुछ माने उस वक्तव्य के बाद तो अब इनको कुछ फर्क नहीं पड़ता है।
तो क्या ये माना जाए कि हम एक ऐसे समाज में रहे हैं रह रहे रह रहे हैं जिसमें कि झूठ को सच और फर्जी को असली बनाकर पेश करना एक अदा बन गई है?
वो हाँ, ये एक नया एक नई संस्कृति को हम देख रहे हैं पिछले चार तीन चार सालों में, और क्योंकि इस संस्कृति की वजह से इनको डिविडेंड मिले। और अब आप देखिए ये बहस सब लोगों के आम घरों में, उनके ड्राइंग रूम में आ गया और वहाँ पे भी परिवारों में डिवीजन हो जाता है इस बात को लेके। लोग कहते हैं कि ठीक है तुम अभी इसके लिए करो, पहले कहाँ थे।
लेकिन लेकिन अक्षय सबसे
तो तो ये कल्चर क्रिएट किया है इन्होंने।
चिंता की बात यह है कि केवल ये ट्विटर पर या फेसबुक पर ही नहीं हो रहा है।
हम्म।
आई I mean mean, जो बड़े संस्थागत अखबार हैं बड़े मीडिया हाउसेज हैं वहाँ भी हो रहा है।
हम्म।
अभी उदाहरण आपको मैं दूँ जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय के चुनाव का अभी रिजल्ट आया है।
हम्म।
और रिजल्ट आने के बाद भारतीय जनता पार्टी के एक बड़े नेता महासचिव स्तर के नेता उन्होंने ट्वीट किया कि भगवा लहराया जेएनयू में लाल लाल झंडा जो है गिर गया और एबीवीपी सारी सीटों पर जीत गई निधि त्रिपाठी अध्यक्ष बन गई।
हम्म।
अब उनके ट्विटर पर जैसे ही ये चीज़ प्रचारित हुई देश के बहुत सारे कोनों में बीजेपी और एबीवीपी के लोग खुशी से नाच गए। और यही नहीं अखबार मैं नाम लेकर कहना चाहता हूँ दैनिक जागरण उसने झारखंड के अपने किसी एडिशन में ये खबर छाप दी संभवतः जामताड़ा डेटलाइन से कि एबीवीपी जेएनयू में प्रचंड बहुमत के साथ जीती और वो खबर छप गई और चारों तरफ़ उस खबर को सर्कुलेट किया गया।
हम्म। हम्म।
ये क्या क्या ट्रेंड बता रहा है?
ये तो डिलीट किया जबकि उन्होंने, जबकि उनका वो ट्वीट जो था वो डिलीट हुआ, उसके बावजूद घंटों घंटों तक, और अभी तक मुझे लगता है मैं सुबह भी देख रहा था, अभी भी बहुत लोग इस सोच रहे हैं कि एबीवीपी ने चुनाव जीता है वहाँ पे।
जी जी बात भी है।
मेन स्ट्रीम ट्विटर को छोड़िए, लेकिन एक कंफ्यूजन, जैसे अगर आप अगर आप उनके मतों को देखें जो इनके जॉइंट लेफ्ट कैंडिडेट और एबीवीपी में बहुत गहरा, मतलब बहुत ज़्यादा फ़र्क है।
इसे क्या कहेंगे आप? कैसे इस अखबार में? नहीं, खबर पर हम जा ही नहीं रहे, हम तो इस पर समझना चाहते हैं कि ये है क्या है।
नहीं, मेन स्ट्रीम नहीं, ये एक वो कौन समझे जामतारा में जो है आदमी उसको क्या मतलब वो कितने लोग वहाँ ट्विटर पे होंगे या होंगे भी तो क्या किस स्तर पे क्या सोच रहे हैं? एक वो नैरेटिव तो एक कंफ्यूजन तो क्रिएट कर दिया ना सक्सेसफुली।
अब कैलाश जी बेचारे, मैं I mean अब वो वो तो कंफ्यूजन उनको तब भी हो गया था जब उनको नोबेल प्राइज मिला कैलाश सत्यार्थी को।
और कैलाश जी बड़े हमें हाँ नोबेल प्राइज हाँ हाँ ये वही वही कैलाश जी।
ये वही कैलाश जी हैं। हाँ जी।
तो वहाँ पे एक वो प्रीमियम भी है मतलब अज्ञानता पे बहुत प्रीमियम है इस पार्टी में और पूरे संस्था में।
हम्म हम्म हम्म
ये जैसे ये बात जैसे डिस्कस हो रही है, ये एक्चुअली जो कहते हैं ना पोस्ट ट्रूथ सोसाइटी हो गई है, जहाँ पे आप जितना भी एविडेंस दे दें, सच बोल दें, किसी को कोई फ़र्क नहीं पड़ता है।
हम्म
और अखबारों का या न्यूज़ ऑर्गेनाइजेशंस का ये रोल रहा है कि अब आप अगर न्यूज़ ऑर्गेनाइजेशंस में देखें, हर जगह ओपिनियन और ओपिनियन पीसेस लिखे रहते हैं।
हम्म।
ग्राउंड रिपोर्ट कहाँ है, एविडेंस कहाँ है, फैक्ट्स कहाँ हैं, उस वहाँ से लोगों का अटेंशन ही हट गया है। न्यूज़ ऑर्गेनाइजेशंस का भी अटेंशन ही वहाँ से हट गया है कि ज़मीन से फैक्ट लेकर आओ, ग्राउंड रिपोर्टिंग करके आओ, ओपिनियन पीसेस भरे हुए हैं। तो इस पोस्ट ट्रूथ सोसाइटी में ये जो ओपिनियन पीसेस का जो ये फ्लड आ गया है ना, बाढ़ आ गई है, इससे भी निजात पाने की ज़रूरत है।
अभी जब गौरी लंकेश की हत्या के बाद उनको तमाम तरह के विशेषण दिए गए, डेरोगेटरी कमेंट किए गए उनके बारे में, उनके चरित्र के बारे में, उनके लेखन के बारे में, उनकी शख्सियत के बारे में। देखिए, हमारे देश में आज़ादी के बाद भी कुछ समय तक ये ट्रेंड रहा। गांधी जी की जब हत्या की गई तो कुछ लोगों ने मिठाइयाँ बांटी थी और डॉक्यूमेंटेड ये प्रूफ है, मतलब लोगों ने किताबों में लिखा है और उस वक्त के अच्छे जो इतिहासकार थे उन्होंने लिखा है, ये नहीं कि ये केवल र्यूमर है। लेकिन बीच के दौर में अगर आप देखें लंबे समय तक भारत में, तो डेमोक्रेसी का या विमर्श का यह चेहरा नहीं था। ये फिर से जो उभरा है और मीडिया का इसमें जो एक रोल होना चाहिए, उसके बरक्स आप कैसे देख रहे हैं इस पूरे घटनाक्रम को?
मीडिया का रोल अगर आप देखें पिछले ये अभी तीन चार सालों में ही नहीं, मीडिया पूरा यूपीए टू के से अगर हम अभी का लें 2009 के बाद से, तो 2009 में आप देखें तो मीडिया बहुत मतलब ज़बरदस्त, मतलब यूपीए टू के खिलाफ मीडिया ने जितना लिखा और ठीक लिखा, ये बहुत ही करप्ट सरकार थी वो, पिछले 50-60 सालों में सबसे करप्ट सरकार थी, अभी तक उसके निकल के आ रहे हैं। लेकिन वही मीडिया 2014 के बाद, ये नहीं है कि तमाम चीज़ें निकल के आ रही, मध्य प्रदेश का व्यापम स्कैम, लोग मरते जा रहे हैं। अभी आप देखें सृजन जो बिहार में निकला है, तो वो कलेक्टिव वो साइलेंस मुझे समझ में नहीं आता ये कहाँ तय होता है, कैसे तय होता है। फॉडर स्कैम के वक्त आप रहे हुए, आपने बहुत क्लोजली देखा है।
जी, कवर भी किया।
हाँ, और उस समय समय की मीडिया और अभी के मीडिया में 2014 के बाद जिसको कहते हैं कहीं ना कहीं एक लकवा मार गया है।
क्या आपको क्या लगता है? बिल्कुल अंत में।
आ, जैसे अक्षय कह रहे थे, हम सबको जर्नलिज्म में सिखाया जाता है कि हम जो है जर्नलिस्ट का काम होता है एंटी इस्टेब्लिशमेंट होना, चाहे कोई भी हो।
जी।
अगर हम अपना काम कर रहे हैं तो आजकल हमें एंटी नेशनल कहा जा रहा है। तो वो जो डेफिनेशन ऑफ मीडिया और जर्नलिज्म थी वही उसी को ही मिटा दिया गया है।
तो ये विभाजन जो है, आई मीन एक एक लाइन में हम बिल्कुल अंत में, ये जो विभाजन मीडिया में भी दिख रहा है, जो समाज में है, जो राजनीति में है, आखिर ये कहाँ ले जाएगा और क्या इसका कोई सोल्यूशन आप देखते हैं?
हम्म।
आ, इसका सोल्यूशन हम सोल्यूशन तो मैं नहीं बता सकती, मगर कहाँ ले गया है ये हम ऑलरेडी देख रहे हैं। जहाँ पे लोगों का कत्ल हो रहा है, उनको गालियाँ मिल रही हैं और उसके बाद भी कोई आ, कहीं पे भी वो जाके ये नहीं कह सकते कि इसको बंद करो।
जी। क्या आपको कुछ लगता है?
सॉल्यूशन यही है कि जो बेसिक है फाइव डब्ल्यूज और वन एच पे आप जाइए और वो बेसिक जर्नलिज्म कीजिए, रिपोर्टिंग कीजिए, ग्राउंड रिपोर्टिंग कीजिए, जो एडिटोरियल है वो एडिटर एडिटर्स के लिए छोड़ दीजिए, रिपोर्टर्स को रिपोर्टिंग करने दीजिए, एडिटर को एडिटोरियलाइज करने दीजिए।
या कीजिए।
तक हम बेसिक्स पे नहीं जाएंगे ये होता रहेगा। और।
आई थिंक आई थिंक दोनों की जो अंतिम टिप्पणी है बहुत महत्वपूर्ण है कि हमें पत्रकारिता के बुनियादी उसूलों की तरफ जाना पड़ेगा, बेसिक्स की तरफ जाना पड़ेगा, तभी आ, इतने धुंध में पड़ी हुई जो हमारी पत्रकारिता है कहीं ना कहीं उसको एक चमकदार रास्ता मिलेगा। इन शब्दों के साथ आज की चर्चा का यही समापन। आप दोनों का बहुत बहुत धन्यवाद।